प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज का हमारा टॉपिक है सम्मिश्र संख्याएँ एवं द्विघात समीकरण भाग चार। इसमें हम पढ़ेंगे द्विघातीय समीकरण, सम्मिश्र संख्या का वर्गमूल और इनके ऊपर आधारित प्रश्न। द्विघातीय समीकरण। बच्चों, कक्षा 10 में हमने द्विघातीय समीकरणों ए एक्स की दो plus B x plus C बराबर जीरो को हल किया है, जहाँ पे हमारा विविध कर जीरो से बड़ा या बराबर होता है। अब हम उन द्विघातीय समीकरणों को हल करेंगे जिनके लिए विविक्त कर जीरो से छोटा होगा, यानी कि विविक्त कर जो है b की दो माइनस चार ए सी, बी की दो माइनस चार ए सी का मान जीरो से छोटा होगा और x बराबर हमारा क्या आएगा, माइनस बी प्लस माइनस वर्गमूल में b की दो माइनस चार ए सी बटे दो ए। यहाँ पे वर्गमूल के अंदर हमारे पास जो मान आएगा वो जीरो से छोटा होगा। मान लो b की दो माइनस चार ए सी वर्गमूल के अंदर आ गया तो वो जीरो से छोटा होगा। आइए इसे हम एक उदाहरण से देखते हैं। उदाहरण एक, x की दो प्लस एक्स प्लस एक बराबर जीरो को हल कीजिए। तो बच्चों, अगर हम इसको ए एक्स की दो plus B x plus C बराबर जीरो के बराबर रखें तो ए का मान हमारे पास यहाँ क्या आएगा, एक, बी का मान भी एक आएगा और सी का मान भी एक आएगा। तो यहाँ पे b की दो माइनस चार ए सी हमारे पास क्या आएगा बच्चों, देखो b का मान क्या है, एक, तो यहाँ पे एक की दो माइनस चार गुना ए का मान एक और सी का मान भी एक भरेंगे तो एक माइनस चार बराबर आ गया माइनस का तीन, जो जीरो से छोटा है। यहाँ पे हमारा विविक्त कर जो है वो जीरो से छोटा आया है। अब हम इसका हल सूत्र दोबारा करेंगे, x बराबर माइनस बी प्लस माइनस वर्गमूल में b की दो माइनस चार ए सी बटे दो ए। अब यहाँ पे b और a और c का मान हमने भरना है, तो x बराबर क्या आ जाएगा, माइनस बी, बी कितना है एक, तो माइनस एक हो जाएगा, प्लस माइनस बी की दो माइनस चार ए सी का मान कितना आ गया बच्चों, माइनस तीन, तो यहाँ भरेंगे हम माइनस का तीन बटे दो ए, ए का मान कितना है बच्चों एक, बराबर माइनस एक प्लस माइनस। अब माइनस एक का वर्गमूल बच्चों हमने सीखा हुआ है कि वो आयोटा के बराबर होता है, तो वर्गमूल तीन, तीन को हम ऐसे ही लिखेंगे और जो साथ में माइनस है उसके लिए हम वर्गमूल माइनस एक का वर्गमूल की वैल्यू आयोटा भर देंगे, बटे दो गुना एक दो। तो यहाँ पे x के दो मान आ गए, जैसे कि हमारे कक्षा दस में आते थे दो मान, माइनस एक प्लस वर्गमूल तीन आयोटा बटे दो व माइनस एक माइनस वर्गमूल तीन आयोटा बटे दो। एक बार प्लस का चिन्ह ले लेंगे और एक बार माइनस का चिन्ह ले लेंगे तो हमारे पास x के दो मान आ जाएंगे। क्योंकि ये द्विघातीय समीकरण था बच्चों, तो जितनी इसकी घात होएगी उतने x के मान आते हैं। आइए इसे हम एक और प्रश्न द्वारा समझते हैं। प्रश्न आठ, प्रश्नावली पाँच पॉइंट तीन, द्विघातीय समीकरण वर्गमूल तीन एक्स की दो माइनस वर्गमूल दो एक्स प्लस तीन वर्गमूल तीन बराबर जीरो को हल कीजिए। बच्चों इसको ए एक्स की दो plus B x plus C बराबर जीरो के बराबर रखेंगे तो ए का मान वर्गमूल तीन, बी का मान माइनस वर्गमूल दो और सी का मान तीन वर्गमूल तीन आ जाएगा। अब बच्चों बी की दो माइनस चार ए सी का मान हमने निकालना है, तो बी का मान माइनस वर्गमूल दो यहाँ भरेंगे, माइनस वर्गमूल दो की घात दो माइनस चार गुना ए, ए का मान है वर्गमूल तीन और सी का मान तीन वर्गमूल तीन बराबर माइनस वर्गमूल दो की दो, दो बन जाएगा बच्चों, क्योंकि माइनस की घात दो है तो वो प्लस हो जाएगा, माइनस ये वाला वर्गमूल तीन और ये वाला वर्गमूल तीन गुना में करेंगे, वर्गमूल तीन गुना वर्गमूल तीन तो तीन बनेगा बच्चों, तो चार गुना तीन गुना तीन, तो चार गुना तीन बारह, बारह गुना तीन छत्तीस, तो दो में से छत्तीस गए बच्चों, माइनस के रह गए चौंतीस। तो हमारा यहाँ पे b की दो माइनस चार ए सी जो है वो ऋणात्मक आया है, जीरो से छोटा आया है।
X का मान निकालने के लिए बच्चों सूत्र हम प्रयोग करेंगे minus b plus minus b की दो माइनस चार ए सी बटे दो ए बराबर। बी का मान बच्चों माइनस वर्गमूल दो था तो माइनस यहाँ पहले से है, प्लस माइनस बी की दो माइनस चार ए सी का मान कितना आया, माइनस चौंतीस, तो यहाँ पे माइनस चौंतीस भर देंगे बटे दो ए, ए का मान वर्गमूल तीन। बच्चों यहाँ पे माइनस गुना माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस माइनस इस चौंतीस को वर्गमूल में ही रखेंगे और माइनस जो है माइनस एक का वर्गमूल क्या आता है बच्चों, आइटा बटे दो वर्गमूल तीन। तो हमारे पास यहाँ पे दो उत्तर आ जाएंगे, एक बार प्लस का चिन्ह लेके चलेंगे और एक बार माइनस का चिन्ह लेके चलोगे तो x बराबर वर्गमूल दो प्लस वर्गमूल चौंतीस आइटा बटे दो वर्गमूल तीन और वर्गमूल दो माइनस वर्गमूल चौंतीस आइटा बटे दो वर्गमूल तीन। तो यहाँ पे हमारा जो b की दो माइनस चार ए सी है वो जीरो से छोटा आ रहा है। जब जीरो से छोटा आता है तो हमारा जो उत्तर है वो आयोटा में आता है। उदाहरण दो, बच्चों अब हम सम्मिश्र संख्याओं का वर्गमूल निकालना सीखेंगे कि किसी सम्मिश्र संख्या का वर्गमूल कैसे ज्ञात किया जाता है। सम्मिश्र संख्या तीन प्लस चार आइटा का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। तो बच्चों जिसका वर्गमूल ज्ञात करना होगा उसको हम x प्लस आइटा वाई इसके बराबर मान लेंगे। वर्गमूल तीन प्लस चार आइटा बराबर x प्लस आइटा वाई, यानी इसको वर्गमूल के अंदर रखकर x प्लस आइटा वाई के बराबर मान के चलेंगे। तो यहाँ पे हमने x और y का मान निकालना है, इसको हमने हल करना है। ये एक समीकरण की तरह बन गया बच्चों। यहाँ पे हमने x और y का मान निकालना है। जो x और y का मान आएगा जब हम उसको यहाँ भरेंगे तो वो तीन प्लस चार आइटा के वर्गमूल के बराबर होगा। तो x और y का मान निकालने के लिए बच्चों इसके दोनों तरफ वर्ग करते हैं। तीन प्लस चार आइटा वर्गमूल, जब हम इसके दोनों तरफ वर्ग करेंगे इस तरह से तो ये वर्गमूल और ये वर्ग आपस में कटेगा तो तीन प्लस चार आइटा रह गया बराबर x प्लस आइटा वाई की घात दो बन गई। अब तो इसको a प्लस बी की घात दो का सूत्र लगाकर खोलेंगे तो आएगा x की दो प्लस आइटा वाई की दो प्लस दो एक्स वाई आइटा। अब X आइटा की दो, यहाँ से क्या आएगा मेरे पास, आइटा की दो और y की दो। आइटा की दो की वैल्यू जो है वो माइनस एक भरेंगे तो x की दो माइनस वाई की दो बन जाएगा प्लस दो एक्स वाई आइटा, और बराबर किसके आया था बच्चों ये तीन प्लस चार आइटा को, इसको मैंने उधर लिख लिया। तो x की दो माइनस वाई की दो प्लस दो एक्स वाई आइटा बराबर आ गया तीन प्लस चार आइटा। अब वास्तविक भाग वास्तविक भाग के बराबर होता है और काल्पनिक भाग काल्पनिक भाग के बराबर होता है। तो x की दो माइनस वाई की दो का मान आ गया मेरे पास तीन, और दो एक्स वाई, आइटा नहीं लेना बच्चों यहाँ पे, आइटा को छोड़ना है, काल्पनिक भाग लेना है सिर्फ। दो एक्स वाई का मान आ गया मेरे पास चार। यहाँ पे मेरे पास ये दो समीकरण आ गए, इसको हमने हल करना है। बच्चों x की दो माइनस वाई की दो बराबर तीन को समीकरण एक मान लो, वह दो एक्स वाई बराबर चार जो हमारे पास आया था उसको समीकरण दो मान लो। अब हमने इन दोनों समीकरणों को हल करना है। इनको हल करने के लिए हम इस सर्वसमिका का प्रयोग करेंगे। इस सर्वसमिका में क्या है, x की दो प्लस वाई की दो, इस सारे की दो है बराबर x की दो माइनस वाई की दो, इस सारे की दो प्लस चार गुना x की दो गुना y की दो। तो ये इसके बराबर होता है बच्चों, ये हमने छोटी कक्षाओं में पढ़ा है। तो यहाँ पे x की दो माइनस वाई की दो, इसका मान भरेंगे और दो एक्स वाई, दो एक्स वाई का मान हम यहाँ पे भरेंगे। तो x की दो माइनस वाई की दो का मान तो सीधा तीन है, तो तीन की दो यहाँ भरा जाएगा, x की दो माइनस वाई की दो का मान तीन भर दिया। चार एक्स की दो गुना वाई की दो, ये कैसे आएगा बच्चों? जब इस समीकरण के दोनों तरफ वर्ग करोगे तो दो का वर्ग चार, x का वर्ग x की दो और y का वर्ग y की दो, तो चार गुना x की दो गुना y की दो बराबर चार का वर्ग सोलह। तो इसका इसका मान क्या आ गया बच्चों, यहाँ से सोलह, तो इसका मान सोलह भरेंगे। इसका मान हमारे पास आया था तीन, तीन की दो, तो तीन की दो कितना होता है नौ, नौ और ये कितना था बच्चों सोलह, सोलह प्लस नौ कितने हो गए पच्चीस। तो x की दो प्लस y की दो, इस पूरे की घात दो का मान आ गया पच्चीस। अब हमने x की दो प्लस y की दो का मान निकालना है, तो यहाँ पे दोनों तरफ वर्गमूल ले लेंगे बच्चों, तो x की दो प्लस y की दो का मान आ गया पाँच। देखो जब हम वर्गमूल लेते हैं, मान लो x की दो बराबर सोलह है, तो जब x का मान यहाँ से निकालते हैं तो प्लस माइनस चार, प्लस और माइनस लिखते हैं। क्यों? क्योंकि ये एक द्विघातीय समीकरण था। यहाँ पे x की दो बराबर सोलह है तो x के दो मान आने चाहिए थे, प्लस और माइनस का। तो यहाँ पे भी प्लस और माइनस लगना था, लेकिन नहीं लगाया, प्लस ही लिया है। क्यों? क्योंकि बच्चों x की दो, ये घात दो है और y की घात भी दो है, तो दो जब घात होती है तो वो हमेशा धनात्मक संख्या होती है, तो ये भी धनात्मक है, ये भी धनात्मक है, इसलिए यहाँ पे हम प्लस का पाँच लेके चलेंगे। अब हमने समीकरण एक और तीन को हल करना है और दो का प्रयोग हम बाद में करेंगे। ये हमारे पास तीन समीकरण है बच्चों, x की दो माइनस वाई की दो बराबर तीन, दो गुना x गुना y बराबर चार, और ये समीकरण हमें उस सर्व समीका के अंदर x की दो माइनस वाई की दो बराबर तीन व दो एक्स वाई बराबर चार का मान भरने पर प्राप्त हुआ था। अब एक और तीन को जोड़ देंगे, क्योंकि अब हमने x और y का मान निकालना है, तो एक और तीन को जोड़ेंगे तो ये माइनस का y की दो और ये प्लस का y की दो, जब हम इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये y कट जाएंगे, हमारे पास क्या रह जाएगा, x की दो प्लस x की दो, दो x की दो बराबर पाँच और तीन को जोड़ा तो आठ। अब दो को उधर लेके जाएंगे तो x की दो बराबर क्या रह गया, चार। x की दो बराबर चार है तो यहाँ पे x के दो मान आ जाएंगे, प्लस दो और माइनस दो। दोनों तरफ वर्गमूल लेने पर हमारे पास x के मान आ गए बराबर प्लस माइनस दो। अब x के मान आ गए बच्चों, y का मान निकालना है हमने। Y का मान निकालने के लिए इस y की दो, इस y की दो के से हम इसका मान निकालेंगे तो दो x की दो बराबर जो आठ आया था उससे हमारे पास क्या आया, x की दो बराबर चार। तो इस x की दो बराबर चार इसका मान हम समीकरण एक में भर देते हैं, चार माइनस वाई की दो, x की दो बराबर चार जो है वो समीकरण एक में भरने पर, तो x की दो की जगह क्या भर दिया, चार, चार माइनस वाई की दो बराबर तीन। तो इस y की दो को उधर लेके जाएंगे और तीन को इधर लेके आएंगे तो मेरे पास आ जाएगा y की दो बराबर एक और वर्गमूल करने पर y बराबर प्लस माइनस एक। तो बच्चों अब मेरे पास x की, x के दो मान आ गए, y के भी दो मान आ गए। अब हमने इन दोनों में से कौन सा मान प्रयोग में करना है, प्लस का या माइनस का, x का प्लस या x का माइनस, y का प्लस या y का माइनस वाला मान हमने प्रयोग करना है। उसके लिए हम समीकरण दो का प्रयोग करेंगे। इस समीकरण का प्रयोग बिल्कुल लास्ट पे यहाँ इन दोनों में देखने के लिए हम प्रयोग करते हैं कि यहाँ पे प्लस वाला मान लेना है या माइनस वाला मान लेना है।
बच्चों, दो गुना x गुना y बराबर चार, ये धनात्मक है। चार जो है वो धनात्मक है, तो x गुना y दो संख्याओं का गुणनफल जो है वो धनात्मक है। वो धनात्मक कब होगा? जब पहली x धनात्मक होगी वह y भी धनात्मक होगी, तो धनात्मक गुना धनात्मक बराबर धनात्मक, यानी कि जब x का मान हम धनात्मक ले लेंगे और y का मान भी धनात्मक ले लेंगे तो दो गुना एक बराबर दो, यानी धनात्मक आ जाएगा। या x का मान भी ऋणात्मक हो और y का मान भी ऋणात्मक हो, ऋणात्मक गुना ऋणात्मक, ये भी माइनस का हो और ये भी माइनस का हो, तो हमारे पास धनात्मक प्लस आता है। तो या तो x और y के दोनों मान धनात्मक लेके चलेंगे या फिर दोनों मान हम यहाँ पे ऋणात्मक लेके चलेंगे। तो वर्गमूल तीन प्लस चार आइटा को हमने x प्लस आइटा y के बराबर माना था, तो x का मान दो और y का मान एक, यानी दोनों मान धनात्मक लेके चलेंगे तो दो प्लस आइटा बन जाएगा, या x का मान माइनस दो और y का मान माइनस एक लेके चलेंगे तो माइनस दो माइनस आइटा बन जाएगा। इन दोनों को इकट्ठा करके लिखेंगे बच्चों, तो प्लस माइनस बाहर लिख लेंगे, ब्रैकेट के अंदर दो प्लस आइटा आ गया, तो तीन प्लस चार आइटा का वर्गमूल बराबर किसके आ गया, प्लस माइनस ब्रैकेट में दो प्लस आइटा। तो बच्चों इसे हम एक और उदाहरण से देखते हैं। उदाहरण तीन, सम्मिश्र संख्या सात माइनस चौबीस आइटा का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। तो बच्चों मैंने अभी बताया था आपको कि जिसका वर्गमूल ज्ञात करना है चौबीस आइटा बराबर x प्लस आइटा वाई के बराबर हम इसको मान लेते हैं कि माना वर्गमूल सात माइनस चौबीस आइटा बराबर x प्लस आइटा वाई। दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करेंगे तो इधर वर्ग करूंगा तो सात माइनस चौबीस आइटा रह जाएगा, वर्गमूल खत्म हो जाएगा बराबर। इस तरफ वर्ग करूंगा, दाएं पक्ष में जब वर्ग करेंगे तो x की दो प्लस आइटा की दो y की दो प्लस दो एक्स वाई आइटा आ जाएगा। तो आइटा की दो का मान माइनस एक। बच्चों इसको मैं इस तरफ लिख रहा हूँ, x की दो आइटा की दो का मान माइनस एक होता है, ये भर देंगे y की दो प्लस दो एक्स वाई आइटा बराबर सात माइनस चौबीस आइटा। अब बच्चों वास्तविक भाग वास्तविक भाग के बराबर होगा और काल्पनिक भाग काल्पनिक भाग के बराबर होगा। तो यहाँ से माइनस एक गुना वाई की दो क्या बनेगा, x की दो माइनस वाई की दो, ये कितना आ गया बच्चों सात। और काल्पनिक भाग क्या है, दो गुना x गुना y, दो गुना x गुना y बराबर माइनस चौबीस। पिछले उदाहरण में हमारा दो गुना x गुना y बच्चों धनात्मक आया था, यहाँ पे हमारा दो गुना x गुना y ऋणात्मक आया है। अब x और y का मान ज्ञात करने के लिए इन दोनों को हमने हल करना है। बच्चों x की दो माइनस वाई की दो बराबर सात को समीकरण एक मानेंगे, वह दो गुना x गुना y बराबर माइनस चौबीस को समीकरण दो मानते हैं। इन दोनों समीकरणों को हल करने के लिए हम इस सर्वसमिका का प्रयोग करेंगे। इसका प्रयोग हमने पिछले उदाहरण में भी किया था। तो यहाँ पे x की दो माइनस वाई की दो का मान यहाँ से सात भरेंगे और चार गुना x की दो गुना y की दो का मान यहाँ से हम निकालेंगे। तो x की दो माइनस वाई की दो का मान सात प्लस इसका मान निकालने के लिए समीकरण दो के दोनों तरफ वर्ग कर दो, दो का वर्ग चार, x और y का वर्ग आ गया x की दो गुना y की दो और माइनस चौबीस का वर्ग पाँच सौ छिहत्तर, तो यहाँ पे मैं पाँच सौ छिहत्तर भर दूंगा। तो बच्चों सात की दो कितना होता है उनचास प्लस पाँच सौ छिहत्तर बन गए छः सौ पच्चीस। तो यहाँ से x की दो प्लस y की दो, इसका मान कितना आ गया, पूरे की घात दो का मान आ गया छः सौ पच्चीस। तो x की दो प्लस y की दो का मान निकालना है, दोनों तरफ वर्गमूल कर देंगे। 625 का वर्गमूल कितना आ गया 25। अब मेरे पास बच्चों समीकरण एक, समीकरण दो और समीकरण तीन आ गए। तो यहाँ से x और y का मान निकालना आसान हो जाता है। तो x और y का मान निकालने के लिए हम अब इन तीनों का प्रयोग करेंगे। समीकरण एक, x की दो माइनस वाई की दो बराबर सात और समीकरण दो, दो गुना x गुना y बराबर माइनस चौबीस और समीकरण तीन जो हमें सर्वसमिका में इनके मान भरने पर प्राप्त हुआ, x की दो प्लस y की दो बराबर पच्चीस। तो x और y का मान निकालने के लिए बच्चों समीकरण एक और तीन को जोड़ेंगे। समीकरण एक और तीन को जब जोड़ेंगे तो ये माइनस वाई की दो यहाँ पे प्लस की है, ये दोनों आपस में कट जाएंगे। ये दोनों धनात्मक हैं, प्लस का x की दो है, यहाँ पे भी प्लस का है, तो ये दोनों आपस में जुड़ जाएंगे। तो दो एक्स की दो बराबर पच्चीस और सात को जोड़ेंगे, कितना आ गया बच्चों, बत्तीस। इस दो को इधर लेके आएंगे बत्तीस की तरफ, तो x की दो बराबर आ गया सोलह। X का मान निकालने के लिए दोनों तरफ वर्गमूल करेंगे तो प्लस माइनस चार। बच्चों अब y का मान निकालना है। Y का मान निकालने के लिए इस x की दो का मान समीकरण एक में भर देते हैं। X की दो का मान सोलह समीकरण एक में भरने पर सोलह माइनस y की दो, यहाँ पे इस x की दो का मान हमने सोलह भर दिया, सोलह माइनस y की दो बराबर सात। तो यहाँ से y की दो कितनी आ जाएगी, सोलह माइनस सात नौ, और y का मान कितना आ जाएगा, प्लस माइनस तीन। अब x के भी दो मान आ गए बच्चों, प्लस की चार और माइनस चार। Y के भी दो मान आ गए, प्लस तीन और माइनस तीन। अब हमने प्लस का चार लेना है या माइनस का लेना है, y का मान प्लस का तीन लेना है या माइनस का तीन लेना है, इसको देखने के लिए हम इस समीकरण दो का प्रयोग करेंगे। बच्चों हमारे पास दो गुना x गुना y बराबर माइनस चौबीस यानी कि ऋणात्मक आया है। तो दो संख्याओं की गुना x गुना y ऋणात्मक कब होगी, जब उनमें से एक धनात्मक होगा और एक ऋणात्मक होगा। यानी जब x को धनात्मक लूंगा तो y को ऋणात्मक लेना पड़ेगा, तो धनात्मक गुना ऋणात्मक बराबर ऋणात्मक। जब मैं x को ऋणात्मक मानूंगा तो y को मेरे को धनात्मक लेना पड़ेगा, तो ऋणात्मक गुना धनात्मक भी ऋणात्मक होगा। तो बच्चों x का मान मेरे पास अगर मैं धनात्मक ले लूँ, प्लस का चार ले लूँ, तो y का मान मेरे को ऋणात्मक लेना पड़ेगा माइनस तीन। और अगर x का मान ऋणात्मक लेके चलेंगे तो y का मान धनात्मक लेना पड़ेगा। तो बच्चों x का मान प्लस का चार और माइनस का तीन और या माइनस का चार और y का मान प्लस का तीन लेंगे तो सात माइनस चौबीस आइटा का वर्गमूल, जिसको हमने x प्लस आइटा y के बराबर माना था, क्या आ जाएगा, जब मैं x को प्लस का चार मान लूँगा तो y को माइनस का तीन लेना पड़ेगा, या x को मैं माइनस का चार मान लूँ और y को फिर प्लस का तीन मानना पड़ेगा। इन दोनों को बच्चों हमने इकट्ठा करके लिखना है तो चार माइनस तीन आइटा या माइनस चार प्लस तीन आइटा तो सात माइनस चौबीस आइटा का वर्गमूल मेरे पास आ गया, प्लस माइनस चार माइनस तीन आइटा। बच्चों यहाँ पे जब ये प्लस का है और ये माइनस का है और जब ये माइनस और ये प्लस है तो अंदर हमने माइनस का चिन्ह लगाना है। बच्चों आइए गृह कार्य को देखते हैं। प्रश्न संख्या एक, निम्नलिखित सम्मिश्र संख्याओं का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। प्रश्न संख्या एक के तीन भाग हैं बच्चों। भाग एक माइनस सात माइनस चौबीस आइटा, भाग दो एक प्लस आइटा, भाग तीन माइनस आइटा। इन तीनों का आपने वर्गमूल ज्ञात करना है। प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित समीकरणों को हल कीजिए। यहाँ दो भाग हैं, इसमें भाग एक तीन एक्स की दो माइनस चार एक्स प्लस बीस बटे तीन बराबर जीरो को हल करना है और भाग दो में एक्स की दो माइनस दो एक्स प्लस तीन बटे दो बराबर जीरो को हल करना है। बच्चों उम्मीद करता हूँ आपको आज का ये अध्याय समझ आ गया होगा। धन्यवाद।